Hello friends, welcome to my YouTube channel VAIDYA SHREE ARUN GURUJI. यदि ये मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन घंटी को दबा दें, जिससे मेरा वीडियो सबसे पहले आपको मिलता रहे। मैं आज अपने इस वीडियो में आपको एक वैज्ञानिक facts के बारे में जानकारी दे रहा हूं, जिसको जानने के बाद आप दांतों तले उंगली दबा देंगे। जब भी हमारे घरों में प्याज काटा जाता है तो काटने वाले व्यक्ति के आंखों से आंसू निकलने लग जाते हैं और यह हम समझते हैं कि जो प्याज में विशेष प्रकार का गंध होता है उसके कारण हमारे आंखों से आंसू निकल रहा है, परंतु यह बात बिल्कुल गलत है। प्याज में एक विशेष प्रकार का एंजाइम होता है और इस एंजाइम में बहुत सारे केमिकल प्रॉपर्टीज होते हैं और ये जो केमिकल प्रॉपर्टीज होते हैं वो हवा में मिल जाते हैं और हमारे आंखों में जब हवा के माध्यम से प्रवेश करते हैं तो प्याज काटने वाले व्यक्ति के आंखों से आंसू निकलने लग जाते हैं। यदि इस केमिकल प्रॉपर्टीज को हमें कम करना है तो प्याज काटते समय पहले प्याज को हम पानी में यदि भिगो देंगे तो इसमें एंजाइम का जो स्रावण है वो कम हो जाएगा, अर्थात केमिकल प्रॉपर्टीज कम हो जाएंगे और हमारे आंखों से आंसू नहीं निकलेंगे। तो दोस्तों, आज आप ये जान गए होंगे कि प्याज में जो गंध होता है उसके कारण आंखों से आंसू नहीं निकलते हैं। प्याज में जो विशेष प्रकार का एंजाइम होता है उसके कारण ही हमारे आंखों से आंसू निकलते हैं। और हम यह भी जान गए कि यदि आंखों से आंसू कम करना है तो प्याज को पानी में भिगो करके काटना चाहिए। यदि ये मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में लिखें और यह भी लिखें कि आप और फैक्ट वीडियो कैसे जान सकते हैं। धन्यवाद।